तो आज हम बात करने वाले नैचरल के स्मार्ट फ्यूचर के बारे में जिस तरह से हमने कल बोला कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा सेलिंग प्रेशर दीखने को मिल रहा है तो इसके अंदर एक अच्छी अपॉर्चिनिटी आ सकती है तो उसके सब से लबबग अगर हम आर अपने कहां किया कांफॉर्मेशन के लिए आप वेट किया अपको आपको लिए कि अगर एक कॉंटी दी ले तो आपको इसके अंदर पो तो फेट आउजन का मुनाफ अराम्स आपको देखने को मिल सकता था बट इंपोर्टेंट बात ही अगर आप वी भी देख रहे हैं और अभी तक अगर समद लो इसका जो प्राइस है वो उपर नहीं गया हो तो मेरे साब से बहुत ही अच्छी कास की पॉट इसने टीन एम है अगर फिफ्टी डे का एवरेज इम होता है वो वी तक तोडना वाथ है तो मेरे साब से अगर फिफ्टी डे का एवरेज अभी कितना प्राइस है 186.1 चल रहा है और अगर ये 187 के आसपास अगर आता है तो अब इसमें 187 से 189 या फिर 187.5 तक का टारगेट अब इसमें नॉर्मली आराम से जीव कर सकते हो अगर अब और पेशेंट स्टेडर हो तो मेरे साब से आपका जो टारगेट होगा बड़ा वाला नेक्स टारगे वो लगबग 193 या फिर 192 के आज पास हो सकता है और इसके नजीस तरह से downward moment आपको clearly देखने को मेरे ये लेवल से यहां तक आप प्रेट कर सकते हो कि लगब लगब अगर आप अच्छे कासे ट्रीडर हो अगर आप पेशेंट लेते हो या कि नॉर्मल टारगेट अच्छी वार कि फिर से अगर आप पे ट्रेड लेते हो तो आपका टारगेट मिनिमम यहां तक तो अच्छी हो जाना चीए अगर आपको इस वीडियो के मुताबिक कोई प्रॉफिट हो तो हमें कमें चेक्छी में जरूर बताइएगा ताकि हमें भी खुशी हो तो थेंक यू